बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam O Alaikum my YouTube family. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लेके आई हूँ वो बहुत ही सिंपल, इजी और बहुत ही टेम्पटिंग सी रेसिपी है। तो आज हम बनाने लगे हैं बहुत ही इजी सा chicken_sandwich, जिसमें हमारे आम रोज़मर्रा में जो भी किचन में चीज़ें पड़ी होती हैं उसी से हम ये सैंडविच बनाने वाले हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि जो जो चीज़ें हमारे किचन में मौजूद होती हैं आज हम उससे बहुत ही yummy सा एक सैंडविच तैयार करने वाले हैं। इस सैंडविच के लिए हमें कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं है। हमारे किचन में जो भी चीज़ें रखी हुई हैं हम उसको एडअप करके बहुत अच्छा सा सैंडविच तैयार कर सकते हैं। अब हम अपना सैंडविच तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हम लोग सबसे पहले अपने पैन को ग्रीस कर लेंगे ब्रेड्स को टोस्ट करने के लिए। आपने जैसे कि देखा कि मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा के मैंने अपने तवे को ग्रीस कर लिया है। अच्छा, मैंने यहाँ पे तवे का यूज़ किया है क्योंकि मुझे तवे पे टोस्ट किया हुआ ब्रेड ज़्यादा पसंद है। अगर आपके पास सैंडविच मेकर है आप उसमें भी टोस्ट कर सकते हैं, आपके पास टोस्टर है आप उसमें भी टोस्ट कर सकते हैं। आपकी मर्ज़ी है, या तो पूरा सैंडविच असेंबल करने के बाद आप उसको टोस्ट कर लें या आप पहले मेरी तरह ब्रेड्स को टोस्ट कर लें। इससे थोड़ा सा ये होता है कि ब्रेड्स क्रंची हो जाते हैं। बच्चे इसे बहुत ज़्यादा शौक़ से खाते हैं। तो बच्चों को जो कि आजकल बहुत ज़्यादा जंक फूड के आदी हो गए हैं, तो बाहर के पिज़्ज़ाज बर्गर को छोड़ के अगर आप घर में बच्चों को ये सैंडविच बना के दे देते हैं तो ये उनके लिए हेल्दी भी हो जाएगा और उन्हें खाने में भी बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। अब मैंने सबसे पहले एक एग ले लिया है। एग को अच्छी तरह से हम बीट कर लेंगे। ये एग मैंने लिया है अपने शामी कबाब को फ्राई करने के लिए। अगर आपके पास पहले से ही फ्राई किए हुए शामी कबाब रखे हुए हैं तो आप उनका भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास फ्रीज़ किए हुए शामी कबाब रखे हैं तो आपने सिंपल कुछ देर पहले उनको फ्रिज से निकाल के रख लेना है। जब वो थोड़े से डीप फ्रोस्ट हो जाएं तो उसके बाद आपने उसको फ्राई कर लेना है। डीप फ्राई करने से बेहतर है कि आप तवे के ऊपर ही हल्का सा ऑयल लेके शामी कबाब फ्राई कर सकते हैं। ऑयल का यूज़ जितना कम से कम आप लोग करेंगे उतना ही आपकी सेहत के लिए अच्छा होगा। यहाँ पे मैंने अपने शामी कबाब को एग में अच्छी तरह से डिप किया, उसके बाद मैंने उसको हल्का हल्का फ्राई कर लेना है। अगर आपके पास घर में ब्रेड क्रम्स रखे हुए हैं तो आप उसको ब्रेड क्रम्स के साथ कोट करने के बाद भी फ्राई कर सकते हैं। और अगर आपको एग पसंद नहीं है तो आप विदाउट एग भी इनको फ्राई कर सकते हैं। अगर आप शामी कबाब को स्किप भी करना चाहें तो आप स्किप कर सकते हैं। इसकी जगह पे आप अपनी पसंद की कोई भी और वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। और अगर आप ये सैंडविच बच्चों के लिए बनाने वाले हैं तो आप बच्चों की पसंद की हल्की फुल्की सब्जियां उसमें ऐड करके उनको एक बहुत ही अच्छा सा सैंडविच तैयार करके दे सकते हैं। कबाब को अच्छा सा फ्राई करने के बाद हम सैंडविच की दूसरी चीज़ें तैयार कर लेंगे। इसमें मैंने सैंडविच में ऑमलेट का यूज़ किया है। यूजुअली बच्चे एग खाने से ना दूर भागते हैं, तो ज़रूरी नहीं कि आप ऑमलेट में बेसिक चीज़ें जो होती हैं हमारे पास टमाटर, मिर्चें, प्याज ही ऐड करें।
आप प्याज की जगह छोटे छोटे आलू काट के भी ऑमलेट में ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने अपना टिपिकल सा ऑमलेट तैयार कर लिया है, जिसमें मैंने बारीक बारीक से प्याज काट के डाल दिए थे, टमाटर डाले हैं और हल्की सी हरी मिर्च ऐड कर दी है। अगर आपको हरी मिर्च नहीं पसंद तो आप स्किप भी कर सकते हैं, चूँकि हम बच्चों को देने वाले हैं तो आप ना डालें तो ज़्यादा बेहतर है। अब हम अपने सैंडविच को असेंबल कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपनी सारी चीज़ें अपने पास रख ली हैं, मायोनीज़, केचप, कबाब, खीरे और टमाटर वगैरह। यहाँ पे मैंने अपने लिए साथ में फ्राइज़ भी तैयार कर लिए थे। सबसे पहले हम लोग एक ब्रेड लेके उसके ऊपर मायोनीज़ की एक लेयर लगाने के बाद शामी कबाब की एक लेयर लगाएंगे, उसके बाद एक टमाटर की लेयर लगाएंगे। अगर आप चाहें तो टमाटर स्किप भी कर सकते हैं। दूसरे ब्रेड के ऊपर हम लोग टमाटो केचप की एक लेयर लगा के उसको कवर कर देंगे। आप चाहें तो टमाटर के ऊपर ही जो हमने ऑमलेट तैयार किया था वो रख के उसके ऊपर दोबारा से हम लोग खीरे की एक लेयर ऐड कर देंगे, उसके ऊपर केचप लगा के फिर हम उसको दोबारा से ब्रेड के साथ कवर कर देंगे। लेकिन यहाँ पे मैंने सैंडविच को मज़ीद टेम्पटिंग बनाने के लिए ब्रेड की एक और लेयर लगा दी थी ताकि वो एक अच्छा सा हमारा tower sandwich तैयार हो जाए। आप सिंपल टोमेटो केचप या चिली गार्लिक सॉस दोनों में से किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सिंपल टोमेटो केचप की एक लेयर लगाने के बाद अपना ऑमलेट रख के उसके ऊपर खीरे की एक लेयर ऐड कर दी है। अब मैंने दूसरे ब्रेड के ऊपर फिर से मायोनीज़ की एक लेयर ऐड करके उसको दोबारा से कवर कर दिया। एंड टन टना, हमारा अच्छा सा सैंडविच तैयार हो गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये देखने में ही बहुत ज़्यादा यमी लग रहा है, बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। आप शाम की चाय के साथ इसको सर्व कर सकते हैं। ये सैंडविच बच्चों और बड़ों दोनों को पसंद आने वाला है, तो प्लीज़ इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की सिंपल सी रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। इस रेसिपी को ज़रूर आप लोग अपने घरों में ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Kindly do share it with your friends and family. आप अपने घरों में सैंडविचेस किस तरह से तैयार करते हैं, कुछ डिफरेंट आइडियाज़ आप भी मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। मिलूँगी अब मैं आपको एक और नई रेसिपी के साथ।
तो आज की।
टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।